तो फ्रेंड्स, इतने दिन तक वेट किया और हम वेट नहीं कर सकते क्योंकि ये अभी आ गया है। मालूम है आपको, आपको याद आ रहा है फ्रेंड्स, कुछ दिन पहले हम आपको शेयर किए थे कि मैं एक शौक से एक छोटा सा पौधा ऑर्डर किया है जिसका नाम है crassula ovata, और इतना सुंदर सील करके पैक करके आया है मेरा शौक का ये पौधा। ये अच्छा है या नहीं है, चलो खोल कर देखते हैं। बहुत दिन से आ रहा है, एक हफ्ते से। इसका जो फ़ोटो है ना, ये फ़ोटो भी हम आपको शेयर किए थे, थंबनेल में ही उसका फ़ोटो थे। तो इसको कैसे कटाई करना चाहिए,
Hold the container and cut the rubber band. Step two में लिखा है remove the tape attach to bottom lid of the container. इसके बाद लिखा है carefully hold the bottom lid and lift up the container upwards to remove the plant. चलिए तो अभी अभी इसको स्टेप वाइज हमें खोलना है। तो यहाँ पर क्या लिखा है देखिए, we are rooting for you, ये देखिए।
तो इसको कैसे खोले, पैक तो बहुत ही अच्छे से किया है। मेरा चिंता हो रहा है इसके अंदर में जो मेरा शौक का पौधा है वो बचे हैं, तो बहुत दिन से तो आ रहा है। चलिए पैक खोल कर देखते हैं। बहुत अच्छी तरीके से पैक हुआ है। अगर ख़राब निकले तो इसको हम रिप्लेस कर देंगे। अभी हाथ में कितना टाइम है? हाँ, दस दिन टाइम है। दस दिन टाइम के अंदर अगर ख़राब हो जाए तो इसको रिप्लेस करना पड़ेगा। तो हम घर पर जब रहते हैं, जिस तरीके से खिड़की लगाते हैं ना, ये देखो इस तरीके से थोड़ा सा स्पेस है हवा अंदर जाने के लिए। ये देखिए, जैसे कि ये अंदर का जो छोटा वाला पौधा है वो ठीक रहे। तो ये जो गडर है, ये गडर को हम कटाई कर लेते हैं पहले इस तरीके से। तो स्टेप वन टू में लिखा हुआ है, तो चलो गडर तो निकल गए। फिर इसके बाद भाई कैसे खोलूँ, ये देखो स्टेप टू में लिखा है
Remove the tape attached to bottom lid of the container, ये स्टेप टू में लिखा है।
नीचे में भी बहुत अच्छे तरीके से पैकिंग किया गया है। ये देखिए, इसको भी खोलते हैं। ये देखो, लेकिन हम सोचते हैं अंदर में किस तरीके से पौधा रखा हुआ है।
ये देखो इसको तो आ, कैसे, हाँ स्टेप थ्री में क्या लिखा है, स्टेप थ्री में लिखा है carefully hold the button lid and lift up the container upwards to remove. अच्छा पता चला, तो ऐसे ऐसे खींचो खींचो खींच के ले आओ। ढक्कन जैसे है ऊपर में देखो, दिस वे आप लिखा है हुआ ना। चलो खींच के निक, निकालो, देखते हैं इसमें क्या है। आप भी देखिए, हाँ ढक्कन, ये देखो मैं बोल रहा था ना पहले से कि ये ढक्कन है, ये देखो ए मिल गया, देखो ये देखो, ओफो आपको दिखाई दिया फ्रेंड्स, ये देखिए निकल रहा है मेरा शौक का पौधा, कैसे है कैसे है कैसे है। चलो भगवान करे ठीक हो। हाँ देखो दो एक पत्ता जो है वो तो खराब निकल गए हैं, बहुत दुख की बात है। मैं यही सोच रहा था कि ये मेरा प्यार का छोटा क्रसुला आ, आते आते कितना उसका दिक्कत हो रहा हो, इतना ही दिक्कत हुआ कि उसका पत्ता भी दो तीन चले गए। चलो क्या करें, अभी तो इसको यहाँ से यहाँ से जो पैक है ये पैक को अभी खोलना चाहिए। हाँ ये देखो, ये मिट्टी है या क्या है ये मुझे समझ में नहीं आ रहा है। मेरा ये छोटा शौक का क्रासुला रहेगा तो क्या जाने। तो चलो इसको अभी अच्छे से खोलते हैं, संभाल के खोलो, संभाल के। हाँ।
ओफो, चलो इसको हल्का सा पानी देना पड़ेगा। पानी, पानी तो इसका खाना है ना। चलो हल्के से दे दिया पानी। चलो क्रसुला मेरे घर में चलो और तुम अच्छे से रह जाओ और बड़ा भी हो जाओ। तो फ्रेंड्स, क्रसुला आपको कैसा लगा? चलिए आप भी ऑर्डर कीजिए ना। तो आप दो पाँच दिन बाद आप देखेंगे, इसको हम आपको दिखाएंगे कैसे वो रहता है, कैसे बड़ा होता है। तो आज के लिए यहाँ पर एंड करते हूँ, फिर कल मिलेंगे, नया ब्लॉग लेकर आएंगे। Thank you.